जय हिंद साथियों, daily current affairs का पहला एमसीक्यू फोर्थ January 2024 का आपके सामने है। आपको बताना है वो कौन सी पहली यूनियन टेरिटरी बनी है जो कि प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना को अपनी यूनियन टेरिटरी में लागू करेगी। ठीक है, which union territory recently became first to implement the prime minister Vishwakarma Yojana. आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है पुडुचेरी, सेकंड ऑप्शन है Jammu and Kashmir, third option है चंडीगढ़ और लास्ट ऑप्शन है लद्दाख। ठीक है, तो कहाँ पे किस यूनियन टेरिटरी में प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना को लागू किया जाएगा और ये लागू करने वाली वो कौन सी पहली यूनियन टेरिटरी बनेगी, आपको ये बताना है। तो साथियों इसका सही आंसर है जम्मू एंड कश्मीर। ठीक है, जम्मू एंड कश्मीर आपका सही आंसर है। तो Jammu and Kashmir becomes first union territory to implement Vishwakarma Yojana. ठीक है, विश्वकर्मा योजना को लागू करने वाली जो पहली यूनियन टेरिटरी बनी है वो कौन सी बनी है, तो वो जम्मू एंड कश्मीर बनी है। ठीक है, जम्मू एंड कश्मीर बनी है। इसके लिए ट्रिक है कि याद रखिएगा कि हम लोग जो विष पीते हैं वो मुंह से पीते हैं ना। ठीक है, जो भी विष पिएगा वो मुंह से पिएगा। ठीक है, मुंह से याद रखेंगे जम्मू। ठीक है, जम्मू। ठीक है, मुंह से क्या याद रखेंगे जम्मू, और विष से याद रखेंगे विश्वकर्मा योजना। ठीक है, विष से क्या याद रखेंगे विश्वकर्मा योजना। अभी हमने अभी हम लोग आगे वाली स्लाइड में विश्वकर्मा योजना के बारे में सारी डिटेल्स देखेंगे। यहाँ पे यहाँ पे हम लोग बस ट्रिक जान लेते हैं कि कैसे अगर क्वेश्चन में एग्जाम एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है तो आप कैसे इसको हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ सॉल्व करें। ठीक है, वैसे तो आप सॉल्व कर ही लेंगे, पर फिर भी इन केस कोई कन्फ्यूजन हो जाता है तो आप याद रखिएगा विष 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 मतलब पॉइजन। पॉइजन कैसे पीते हैं तो मुँह से पीते हैं ना। ठीक है, मुंह से पीते हैं, मुंह से याद रखेंगे जम्मू। ठीक है, मुंह से क्या याद रखेंगे जम्मू। ठीक है, मुंह से क्या याद रखेंगे, मुंह से याद रखेंगे जम्मू, और विष से याद रखेंगे विश्वकर्मा योजना। तो जम्मू बना है पहला यूनियन टेरिटरी जिसने अपने यूनियन टेरिटरी में प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना को लागू करने का जो है मतलब डिक्लेरेशन किया है। ठीक है, तो याद रखिएगा पीएम विश्वकर्मा योजना पहली कौन सी यूनियन टेरिटरी इसको लागू करेगी, तो पहली लागू करने वाली जो यूनियन टेरिटरी होगी वो होगी जम्मू एंड कश्मीर। ठीक है साथियों, आशा करते हैं आपको ये ट्रिक समझ में आ गई होगी। अब हम लोग कुछ चीज़ें, कुछ डिटेल्स विश्वकर्मा योजना के बारे में देख लेते हैं। तो यहाँ पर हम लोग कुछ बातें, कुछ डिटेल्स पीएम विश्वकर्मा योजना के बारे में देखेंगे, क्योंकि अभी रिसेंटली लॉन्च हुई है 2023 में, तो एग्जाम में आने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा होते हैं। ठीक है, तो ये आपको ये याद रखना है सबसे पहले तो प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना जो लॉन्च हुई है वो 2023 में ही लॉन्च हुई है। ठीक है, कई बार आपको डेट्स दे देते हैं और मैच the following में पूछ लेते हैं कि कौन से ईयर में कौन सी स्कीम लाई गई थी। तो याद रखिएगा सेवनटीन सितंबर 2023 को जो है स्कीम आई थी पीएम विश्वकर्मा योजना। ठीक है, बताइए आपको, बताइए आप लोग बताइए कि सेवनटीन सितंबर को क्या होता है। ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट डे है ये भी, ठीक है, जिस दिन ये प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना लॉन्च की गई थी, ठीक है। तो ये सेंट्रल सेक्टर की स्कीम है। सेंट्रल सेक्टर की स्कीम कौन सी होती है? जिसमें पूरी तरह जो स्कीम का खर्चा है वो कौन उठाएगा? वो सेंट्रल गवर्नमेंट उठाएगी, ठीक है। यहीं पे अगर स्पॉन्सर्ड स्कीम होता तो कुछ पार्ट जो है पैसे, पूरे स्कीम का कुछ पार्ट, पूरे स्कीम का जो फाइनेंशियल पार्ट होगा उसका कुछ पार्ट सेंट्रल गवर्नमेंट जो है बेयर करती है और कुछ पार्ट जो है स्टेट गवर्नमेंट बेयर करती है, तब वो हो जाती है सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम, ठीक है। जब सेंट्रल सेक्टर स्कीम होगी तो वो पूरी तरीके से सेंट्रल सेक्टर की स्कीम होगी, उसमें कोई भी जो भी फाइनेंशियल, फाइनेंशियल डीलिंग्स होती हैं, फाइनेंशियल बर्डन होता है, वो पूरा जो है सेंट्रल गवर्नमेंट बेयर करती है, ठीक है। तो ये सेंट्रल सेक्टर की स्कीम है, मतलब इसमें स्टेट्स को एक भी रुपया नहीं देना है, एक भी अपना पैसा नहीं देना है, इसमें सारा का सारा जो खर्चा करेंगी वो सरकार, सेंट्रल गवर्नमेंट करेगी, ठीक है। ये कब आई थी? तो ये सेवनटीन सितंबर 2023 में आई थी, ठीक है। विश्वकर्मा योजना किसके लिए आई है? तो ये ट्रेडिशनल आर्टिशंस और क्राफ्ट पीपल को डेवलप करने में, अपलिफ्ट करने में मदद करेगा, ठीक है। अराउंड 18 क्राफ्ट्स हैं जिसमें ट्रेनिंग दी जाएगी, ठीक है। 18 क्राफ्ट्स हैं जिसमें ट्रेनिंग दी जाएगी, ठीक है, ट्रेडिशनल आर्टिशंस और क्राफ्ट पीपल को, ताकि उनकी जो कल्चरल हेरिटेज है वो बरकरार रहे, वो गुम ना हो जाए और उनके जो भी प्रोडक्ट्स हैं उनको ग्लोबल वैल्यू चेन्स में इंटीग्रेट किया जाए, ठीक है, ताकि अच्छे से मार्केटिंग हो और उनका अपलिफ्टमेंट हो, ठीक है। इंप्लीमेंटेशन टाइप हम लोग ने देख लिया, सेंट्रल सेक्टर की स्कीम है, ठीक है, सेंट्रल सेक्टर की स्कीम है विश्वकर्मा योजना, ठीक है। Funding fully funded by government of India, ये भी देख लिया। सेंट्रल सेक्टर का यही मतलब होता है कि जो भी फंडिंग होगी वो fully funded by government of India, ठीक है। नोडल मिनिस्ट्री याद रखना है आपको, ministry of micro small and medium enterprises, ठीक है। एमएसएमई स्कीम जो है, सॉरी मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई जो है वो विश्वकर्मा योजना को इम्प्लीमेंट करेगी, ठीक है। याद रखिएगा कौन करेगी, तो ministry of micro small and medium enterprises. क्यों? क्योंकि ये सब जो ट्रेडिशनल आर्टिशंस है ये सब बहुत छोटे छोटे उद्योग होते हैं, ठीक है, छोटे और माइक्रो स्मॉल के या स्मॉल स्केल के जो है ये उद्योग होते हैं, ठीक है। ये जो ट्रेडिशनल आर्टिशंस होते हैं ये सब बहुत ही माइक्रो और स्मॉल स्केल के होते हैं, इसलिए ministry of micro small and medium enterprises जो है विश्वकर्मा योजना को लागू करेंगी, ठीक है। और जॉइंट इंप्लीमेंटेशन होगा किसका, अब स्किल प्रोवाइड कर रहे हैं तो स्किल डेवलपमेंट एंड एंटरप्रेन्योरशिप भी होगी और डिपार्टमेंट ऑफ फाइनेंशियल सर्विसेज भी होगा, ठीक है। अब रिकॉग्निशन एंड सपोर्ट में क्या होगा, तो पीएम विश्वकर्मा स्किल के बाद क्या दिया जाएगा, सर्टिफिकेट दिया जाएगा और आइडेंटिटी कार्ड दिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद कोलैटरल फ्री क्रेडिट दिया जाएगा, ठीक है, उधार दिया जाएगा बिना किसी शर्त के, ठीक है। इसी को कोलैटरल फ्री क्रेडिट कहते हैं, ठीक है, इसी को कोलैटरल फ्री क्रेडिट कहते हैं एट कंसेशनल इंटरेस्ट रेट, ठीक है। अब क्रेडिट सपोर्ट देख लेते हैं कितना उधार मिल सकता है उनको, तो एक लाख रुपए उधार मिल सकता है और दो लाख रुपए भी मिल सकता है कंसेशनल रेट पे फाइव परसेंट पे, ठीक है। पहले ट्रांच में एक लाख रुपए और दूसरे ट्रांच में दो लाख रुपए मिलेगा और इंटरेस्ट रेट क्या होगा, फाइव परसेंट होगा, ठीक है। बजट में इसका जो आवंटन हुआ है तेरह हज़ार करोड़ के लिए हुआ है, ठीक है। तेरह हज़ार करोड़ जो है पीएम विश्वकर्मा के लिए आवंटित किया गया है। कितने साल से कितने साल के लिए, तो ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में लॉन्च हुई थी, ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री से ट्वेंटी ट्वेंटी एट तक में, ठीक है, ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री से ट्वेंटी ट्वेंटी एट तक में, याद रखिएगा ये पाँच साल की स्कीम है, ठीक है।
इसमें स्किल डेवलपमेंट एम्पावरमेंट में क्या होगा, तो स्टाइपेंड दिया जाएगा 500 for skill training per day, ठीक है। जो भी स्किल्स इन लोगों को प्रोवाइड की जाएगी ट्रेडिशनल आर्टिसंस और क्राफ्ट्समैन को, तो उनको जो है स्किल भी साथ में दी जाएगी और पाँच सौ रुपये का स्टाइपेंड भी दिया जाएगा, ठीक है। और पंद्रह हज़ार रुपये का ग्रांट दिया जाएगा ताकि जो वो कोई मॉडल टूल, मॉडर्न टूल्स अगर उनको ख़रीदना हो अपने क्राफ्ट के लिए, अपने कुछ भी प्रोडक्ट के लिए कोई मॉडर्न टूल खरीदना हो तो पंद्रह हज़ार तक का उनको ग्रांट मिलेगा, जिससे वो कोई भी मॉडर्न टूल खरीद सकते हैं, ठीक है। बेसिक ट्रेनिंग इनको दी जाएगी जो कि पाँच से सात दिन की होगी, फिर एडवांस ट्रेनिंग जाएगी जो कि पंद्रह दिन से एक महीने के लगभग होगी, और स्टाइपेंड तो हम लोग ने देख लिया पाँच सौ रुपये का पर डे स्टाइपेंड मिलेगा जब तक स्किल में, जब तक स्किलिंग इन लोग की होगी, ठीक है। एनरोलमेंट प्रोसेस क्या होगा, इन थ्री स्टेप वेरिफिकेशन होगा, ठीक है। सबसे पहले ग्राम पंचायत या अर्बन लोकल बॉडी लेवल पे होगा, उसके बाद डिस्ट्रिक्ट इंप्लीमेंटेशन कमेटी आएगी, और फिर ये कमेटी क्या करेगी, इसको ये जो कमेटी है डिस्ट्रिक्ट लेवल इंप्लीमेंटेशन कमेटी, ये जो है एप्लीकेशन स्क्रीनिंग कमेटी के बाद भेजेगी। स्क्रीनिंग कमेटी पूरा स्क्रीन करके इन लोग को पीएम विश्वकर्मा कार्ड प्रोवाइड करेगा, ठीक है, पीएम विश्वकर्मा कार्ड प्रोवाइड करेगा, ठीक है। तो आपको ये बताना है कमेंट सेक्शन में कि कौन-कौन सी वो जो स्किल्स हैं, कौन-कौन सी आर्टिसंस हैं, कौन-कौन से क्राफ्ट्स हैं जिनको पीएम विश्वकर्मा इस स्कीम के अंदर इंक्लूड किया गया है, ठीक है। कितने क्राफ्ट्स हैं और कौन-कौन से क्राफ्ट्स हैं, उनका नाम क्या है, आपको ये बताना है कमेंट सेक्शन में, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, भले अट्ठारह हो लेकिन आपको याद रखना है, शायद अट्ठारह ही है, हमको अच्छी तरीके से याद नहीं है, सत्रह अठारह जो है क्राफ्ट्स हैं, तो आपको पूरा याद रखना है, ठीक है, सारे के सारे याद रखने हैं, क्योंकि अब एग्ज़ाम में एग्ज़ाम का लेवल बहुत हाई हो गया है, कंपटीशन बहुत टफ हो गया है, आपको कहीं भी कमज़ोर नहीं पड़ना है, ठीक है। हर एक चीज़ कोशिश करना है याद करें, कोशिश करना है कि दिमाग में रखें, कोशिश करना है कुछ भी कैसे भी करके थोड़ा सा मेहनत का जो एक लेवल है वो आप अपना स्तर बढ़ाइए, ठीक है, तभी इतने रैट रेस जो हो रही है उसमें तभी आगे निकल पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग ने पूरा पीएम विश्वकर्मा योजना के बारे में देख लिया, ठीक है। एक बार फिर से जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं, ठीक है। सबसे पहले आपको याद रखना है ये कब आई है, 2023 में आई है, ठीक है, 2023 में आई है। उसके बाद क्या है, ये सेंट्रल सेक्टर की स्कीम है, ठीक है। तीन चार इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, उसके बाद आपको जो है अनइम्पॉर्टेंट चीज़ें हो जाती हैं, पर तीन चार इंपॉर्टेंट चीज़ें क्या होती हैं, ये कब आई है, कौन से साल में आई है, तो कौन से साल में आई है, 2023 में आई है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है ये सेंट्रल सेक्टर की है या सेंट्रली स्पॉन्सर्ड है, तो दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है ये सेंट्रली स्पॉन्सर्ड है, ठीक है, सेंट्रली स्पॉन्सर्ड है, ये देखिए, सॉरी सेंट्रली सेक्टर है, ठीक है, सॉरी सेंट्रल सेक्टर की स्कीम है, ठीक है। पीएम विश्वकर्मा योजना 2023 में आई है, सेंट्रल सेक्टर की स्कीम है, ठीक है। और इसको नोडल मिनिस्ट्री सी कौन सी है, तो ministry of MSME, micro small and medium enterprises, ठीक है। कितने टाइम तक ये चलेगी, तो 2028 तक ये चलेगी, ठीक है, 2028 तक ये चलेगी, ठीक है। और पाँच सौ रुपये का स्किल, पाँच सौ रुपये जो स्टाइपेंड मिलेगा स्किल पर ट्रेनिंग के लिए, ठीक है। फिफ्टीन थाउजेंड का ग्रांट मिलेगा for purchase of modern tools, ठीक है। वेरिफिकेशन प्रोसेस क्या होगा, तो थ्री स्टेप वेरिफिकेशन प्रोसेस है। सबसे पहले ग्राम पंचायत वेरीफाई करेगी, उसके बाद डिस्ट्रिक्ट इंप्लीमेंटेशन कमेटी और फिर स्क्रीनिंग कमेटी, ठीक है। क्रेडिट सपोर्ट कितना, up to rupees one lakh first tranche में और दो लाख तक सेकंड ट्रांच में। और इंटरेस्ट रेट क्या होगा, फाइव परसेंट का इंटरेस्ट रेट होगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग ने सारी बातें देख ली, अब हम लोग बढ़ते हैं आगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों आपके सामने, Who secured victory in highly contested December 20 election in Democratic Republic of Congo? ठीक है, तो डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो में जो इलेक्शंस हुए थे उसमें किसने जीत हासिल की है आपको ये बताना है, ठीक है। डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो में अभी हाल ही में इलेक्शंस हुए थे, तो उन इलेक्शंस में किसने विक्ट्री सिक्योर की है आपको ये बताना है। आपके ऑप्शन हैं, पहला ऑप्शन है जोसेफ कबीला, सेकेंड ऑप्शन है फीलिक्स शिकेडी, थर्ड ऑप्शन है लॉरेंट कबीला और लास्ट ऑप्शन है मोबुटू सेसे सीको, ठीक है। तो डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो में जो इलेक्शंस हुए थे उसमें जो जीत हासिल की है वो है ऑप्शन बी फेलिक्स शिसेकेडी, ठीक है। ठीक है जी, ये प्रेसिडेंट बने हैं कहाँ के, कॉन्गो के, ठीक है। कॉन्गो के प्रेसिडेंट कौन बने हैं, तो फेलिक्स शिसेकेडी बने हैं, ठीक है। कांग्रेस के, कॉन्गे, कॉन्गो के प्रेसिडेंट कौन है, तो फेलिक्स शिसेकेडी है, ठीक है, शिसेकेडी, ठीक है। तो कैसे याद रखेंगे, याद रखेंगे कौन फैल रहा है, ठीक है, कौन प्रेसिडेंट बना है, तो जो ज़्यादा फैल रहा है वही प्रेसिडेंट बना है, ठीक है, जो ज़्यादा फैल रहा है, ठीक है। कौन प्रेसिडेंट बना है, कौन प्रेसिडेंट बना है, ठीक है, तो जो ज़्यादा फैल रहा है वही प्रेसिडेंट बना है, ठीक है, जो ज़्यादा फैल रहा है वही प्रेसिडेंट बना है, ठीक है। फैल से याद रखेंगे एफ ई एल, ठीक है, फैल से याद रखेंगे फेलिक्स, ठीक है, फेलिक्स प्रेसिडेंट से याद रखेंगे प्रेसिडेंट बने हैं, और कौन से याद रखेंगे कॉन्गो, याद रखिएगा डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो की बात हो रही है, ठीक है। यहाँ पे दो कॉन्गो है ना, एक डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो और एक सिंपल कॉन्गो, ठीक है। तो यहाँ पे डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो की बात हो रही है, ठीक है। तो कौन प्रेसिडेंट बना है, तो जो फैल रहा है, फैल से क्या याद रखेंगे फेलिक्स शिसेकेडी, ये ट्रिक बता रहे हैं आपको, ध्यान दीजिएगा। और कौन से याद रखेंगे Congo, Democratic Republic of Congo, ठीक है। क्या बने हैं, प्रेसिडेंट बने हैं, कौन बने हैं, जो फैल रहे हैं, फैल कौन रहे हैं, फीलिक्स शिसेकेडी, ठीक है। आशा करते हैं आपको ये ट्रिक समझ में आ गई होगी। अब हम लोग कुछ बातें कॉन्गो के बारे में देख लेते हैं ताकि हमारा स्टैटिक और करंट इन्फॉर्मेशन दोनों ही कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से पढ़ाई हो सके, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए कॉन्गो के बारे में कुछ बातें हैं, कुछ डिटेल्स हैं और कॉन्गो का मैप भी है। अगर यहाँ से आपसे कुछ भी पूछा जाता है तो आपको गलत नहीं करना है, ठीक है। सबसे पहले डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो की जो पोजीशन है, ज्योग्राफिकल पोजीशन है, वो देख लीजिए, ठीक है। अब यहाँ पे बॉर्डर्स देख लीजिए, किससे किससे बॉर्डर्स शेयर करता है, तो सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक से, साउथ सुडान से, युगांडा से, ठीक है, यहाँ पे मालावी से, जैम्बिया से, एंगोला से और रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो से, ठीक है, ठीक है। Central African Republic, South Sudan, Uganda, Rwanda, Burundi, Tanzania, Zambia, Angola और रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो, ठीक है। ये देखिए युगांडा, रवांडा, बुरुंडी, तंजानिया, ठीक है। यहाँ से ये पूरा, आ, ये पूरा ईस्ट में, ये पूरा साउथ में, ये वेस्ट में और ये नॉर्थ में सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक और साउथ सुडान, ठीक है। याद रखिएगा ये बॉर्डर्स हैं यहाँ पे लिखे हुए हैं, ठीक है, बॉर्डर्स यहाँ पे आपके लिए लिखे हुए हैं, ठीक है। कैपिटल सिटी कौन सी है, तो किंशासा यहाँ की कैपिटल सिटी है, ठीक है, किंशासा यहाँ की कैपिटल सिटी है। ऑफिशियल लैंग्वेज क्या है, तो ऑफिशियल लैंग्वेज है फ्रेंच, याद रखिएगा फ्रेंच, ठीक है। अब तो फ्रेंच लैंग्वेज है तो करेंसी भी फ्रैंक होगी, ठीक है, करेंसी फ्रैंक होगी। अफ्रीक कॉन्टिनेंट कौन सा है इनका? तो अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में आप देख रहे हैं ये अफ्रीकन कॉन्टिनेंट, ठीक है। लैंड लॉक्ड कंट्री है, देखिएगा, नहीं यहाँ पे शायद किंशासा जो है अटलांटिक ओशन से ये जुड़ी हुई है, ठीक है, अटलांटिक ओशन से ये जुड़ा हुआ है थोड़ा सा, ठीक है, किंशासा, <clears throat> ठीक है। मेजर रिवर्स कौन सी हैं? तो कॉन्गो रिवर जो है यहाँ की मेजर रिवर है, ठीक है, कॉन्गो रिवर जो है मेजर रिवर है। लेक्स कौन कौन से हैं? तो लेक्स याद रखिएगा तंगाइका, ठीक है, लेक जो है तंगाइका, ठीक है, second deepest lake in world, ठीक है, second deepest lake in world जो तंगाइका है, लेक तंगाइका, वो कहाँ है? तो वो कॉन्गो में है, ठीक है, कॉन्गो में। हाईएस्ट पॉइंट यहाँ पे कौन सा है? तो Margherita peak in Rwenzori mountains, ठीक है, रेवेंजोरी माउंटेन्स में मार्गरीटा पीक है जो कि हाईएस्ट है कॉन्गो में, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कॉन्गो, ये सब चीज़ें जो है आपको स्टैटिक, आपको लगेगा कि ये क्यों पढ़ा रहे हैं, पर आपको बाद में पता चलेगा जब कभी इससे क्वेश्चन उठेगा, कभी इससे कैपिटल से उठ सकता है, कभी इसकी ऑफिशियल लैंग्वेज से उठ सकता है, ठीक है। आप अगर किसी सिविल सर्विसेज या स्टेट सिविल सर्विसेज की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो डेफिनेटली बॉर्डर्स पूछ सकता है, ठीक है, मेजर रिवर पूछ सकता है, ठीक है, और लेक तो डेफिनेटली ही पूछता है, ठीक है, लेक पूछता है। लेक तंगाइका जो है ये यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि second deepest lake in the world है, ठीक है। आप बताइए कि पहला deepest, first deepest lake in the world कौन है, मतलब हाई, मतलब सबसे ज़्यादा डीपेस्ट लेक कौन है दुनिया का, आपको ये बताना है कॉमेंट सेक्शन में, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग ने कॉन्गो के बारे में बात कर ली। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों आपसे, अपॉइंटमेंट बेस्ड क्वेश्चन है ये आपके सामने। Who has succeeded Arindam Bagchi as official spokesperson to Ministry of External Affairs, ठीक है, तो अरिंदम बागची को किसने सक्सीड किया है for the post of spokesperson of Ministry of External Affairs में, ठीक है। तो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स में कौन नए स्पोक्स पर्सन बने हैं आपको ये बताना है। आपके ऑप्शन हैं, पहला ऑप्शन है गोपाल बागले, सेकेंड ऑप्शन है रणधीर जायसवाल, थर्ड ऑप्शन है रवीश कुमार और लास्ट ऑप्शन है अनुराग श्रीवास्तव, ठीक है। मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स में कौन स्पोक्स पर्सन नए आए हैं और इन्होंने सक्सीड किया है अरिंदम बागची को, आपको ये बताना है, ठीक है। तो साथियों इसका सही आंसर है ऑप्शन बी रणधीर जायसवाल, ठीक है। रणधीर जायसवाल जो है नए स्पोक्स पर्सन बने हैं कहाँ के, मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के, ठीक है, एमईए के नए स्पोक्स पर्सन बने हैं रणधीर जायसवाल और इन्होंने किसको टेक ओवर किया है, किसको सक्सीड किया है, तो अरिंदम बागची साहब को ये टेक ओवर किए हैं, सक्सीड किए हैं, ठीक है। किनको सक्सीड किए हैं रणधीर जायसवाल साहब, तो रणधीर जायसवाल साहब जो है वो अरिंदम बागची को सक्सीड किए हैं for the post of official spokesperson in Ministry of External Affairs, ठीक है। ध्यान दीजिएगा रणधीर जायसवाल, ठीक है साथियों। चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों आपके सामने, Who recently broke the five kilometre world record in Barcelona event, ठीक है। तो अभी हाल ही में पाँच किलोमीटर का वर्ल्ड रिकॉर्ड किसने तोड़ा है बार्सिलोना इवेंट में, आपको ये बताना है, ठीक है। Who recently broke five kilometre world record in Barcelona event, आपके ऑप्शन हैं, पहला ऑप्शन है Beatrice Chebet, third second option है इल्यूड किपचोगे, थर्ड ऑप्शन है उसेन बोल्ट और लास्ट ऑप्शन है मो फैरा, ठीक है। इन चारों में से किसने फाइव किलोमीटर वर्ल्ड रिकॉर्ड को ब्रेक किया है बार्सिलोना इवेंट में? तो साथियों आपको जान के ये खुशी होगी कि ये जो कारनामा किया है ये ऑप्शन ए बीट्राइस बीट्रिस शेवे ने किया है, ठीक है। ये केनिया से आती हैं, ठीक है, केनिया से आते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं आप, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया है, फाइव किलोमीटर मैराथन का रिकॉर्ड तोड़ा है, कहाँ पे? बार्सिलोना में, ठीक है। कहाँ पे तोड़ा है? तो बार्सिलोना में तोड़ा है। किसने तोड़ा है? केनिया के बीट केनिया की बीट्रिस शेबे ने, ठीक है। केनिया की बीट्रिस शेबे ने इन ये रिकॉर्ड तोड़ा है, किसका? फाइव किलोमीटर मैराथन का बार्सिलोना में, ठीक है। तो याद रखिएगा किसने तोड़ा है, जो भी राइस खा के दौड़ेगा, ठीक है, राइस चबा के जो दौड़ेगा वही पाँच किलोमीटर दौड़ पाएगा, ठीक है। राइस से याद रखेंगे बीट राइस, ठीक है। देखिए बीट राइस चेबे, ठीक है, चबा के याद रखिएगा, ठीक है, चेबे से चबा के याद रखिएगा, ठीक है। तो जो राइस चबाएगा वो पाँच किलोमीटर दौड़ जाएगा, ठीक है, वो पाँच किलोमीटर दौड़ जाएगा, ठीक है। तो याद रखिएगा बीट राइस चेबे जो है, बीट राइस चेबे जो है फाइव किलोमीटर का रिकॉर्ड तोड़ी है, ठीक है। और बीट से बीट, बी से बीट राइस और बी से ही बार्सिलोना, ठीक है। तो ये अवार्ड का इवेंट, ये वर्ल्ड रिकॉर्ड कहाँ पे टूटा है? तो ये वर्ल्ड रिकॉर्ड टूटा है बार्सिलोना में, ठीक है। तो सबसे पहले हमको ये याद रखना है कि पाँच किलोमीटर वर्ल्ड रिकॉर्ड कैसे टूटा है, ये ध्यान दीजिएगा, हम ट्रिक बता रहे हैं। तो जो भी राइस चबाएगा, राइस याद रखेंगे बीट राइस, और बीट राइस और चबाएगा याद रखेंगे चेबे, ठीक है। तो बीट राइस चेबे याद रखेंगे, ठीक है। तो जो भी राइस चबाएगा वो पाँच किलोमीटर रिकॉर्ड तोड़ेगा, ठीक है। जो भी राइस चबाएगा, राइस चबाएगा क्या है, बीट राइस चेबे, ठीक है, बीट राइस चेबे वो तोड़ेगा, ठीक है। अब बी से बीट राइस नाम है और बी से ही बार्सिलोना है, ठीक है। तो ये जो वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ा गया है ये बार्सिलोना इवेंट में तोड़ा गया है, ठीक है। ये जो मैराथन का रिकॉर्ड तोड़ा गया है ये कहाँ तोड़ा गया है? ये बार्सिलोना में तोड़ा गया है, ठीक है। और ये भी याद रखिएगा कि इनकी नेशनैलिटी क्या है, तो ये कीनिया से आती है, ठीक है। ये कहाँ से आती है? ये कीनिया से आती है, ध्यान दीजिएगा, कीनिया से ये आती है, ठीक है। कौन? बीट राइस चेबे, ठीक है। कौन? जो राइस चबा रही हैं वो पाँच किलोमीटर दौड़ जाएंगी, ठीक है। कहाँ पे? बार्सिलोना में, ठीक है साथियों। आशा करते हैं आपको ये ट्रिक समझ में आ गई होगी। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों आपके सामने, Who has been appointed as executive chairperson of National Legal Services Authority, ठीक है। तो किसको अपॉइंट किया गया है executive chairperson of National Legal Services Authority, ठीक है। नेशनल लीगल सर्विसेज अथॉरिटी का एग्जीक्यूटिव चेयरपर्सन किसको अपॉइंट किया गया है आपको ये बताना है। आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है जस्टिस संजीव खन्ना, सेकेंड ऑप्शन है justice D Y Chandrachud, third option है justice U U Lalit, Uday Umesh Lalit, और लास्ट ऑप्शन है जस्टिस एन वी रमन्ना, ठीक है। तो इसका सही आंसर है option A justice justice Sanjiv Khanna साहब को एग्जीक्यूटिव चेयरपर्सन अपॉइंट किया गया है किसका? नेशनल लीगल सर्विसेज अथॉरिटी का, ठीक है। जस्टिस संजीव खन्ना किसको सक्सीड करेंगे? तो जस्टिस संजीव खन्ना एस के कौल को सक्सीड करेंगे, ठीक है। एस के कौल को सक्सीड करेंगे, ध्यान दीजिएगा, ठीक है, ठीक है, एस के कौल को सक्सीड करेंगे, ठीक है।
कौन सक्सीड करेंगे? हाँ, तो संजीव खन्ना साहब जो है, जस्टिस संजीव खन्ना, ये एग्जीक्यूटिव चेयरपर्सन हो जाएंगे नेशनल लीगल सर्विसेज अथॉरिटी के। और ये किसको सक्सीड करेंगे? तो एक सक्सीड करेंगे, ध्यान दीजिएगा, एस के कौल को, ठीक है। यहाँ पे हम लोग ने ये देख लिया। अब हम लोग नेशनल लीगल सर्विसेज अथॉरिटी के बारे में देख लेते हैं। तो नेशनल लीगल सर्विसेज अथॉरिटी कब इस्टेब्लिश की गई है? तो 1995 में इस्टेब्लिश की गई थी, ठीक है। और ये किसके अंतर्गत की गई थी, किस एक्ट के अंतर्गत? तो लीगल सर्विसेज अथॉरिटी एक्ट 1987 के अंदर 1995 में क्या किया गया था? नेशनल लीगल सर्विसेज अथॉरिटी को स्टैब्लिश किया गया था। हेडक्वार्टर्स कहाँ है? न्यू दिल्ली में। मैंडेट इनका क्या है? ये फ्री लीगल एड प्रोवाइड करते हैं जो भी वीकर सेक्शन होते हैं, जो भी मार्जिनलाइज वीकर सेक्शंस होते हैं सोसाइटी के, उनको फ्री लीगल एड प्रोवाइड की जाती है, ठीक है। चेयरपर्सन कौन हो गए हैं? तो चेयरपर्सन जो है संजीव खन्ना साहब हो गए हैं, ठीक है। और एस के कौल साहब जो है रिटायर हो गए हैं, जिसकी जिनकी जगह पे संजीव खन्ना साहब आए, ठीक है। यहाँ पे 2003 होगा, ठीक है। तो ये रिटायर हो गए हैं इसके कौल साहब, उसके बाद संजीव खन्ना साहब जो है अब चेयरपर्सन बनेंगे, ठीक है। कंपोजिशन क्या क्या है, कौन कौन कंपोजिशन है, मतलब कौन कौन होता है इसमें नेशनल लीगल सर्विसेज अथॉरिटी में? तो national legal national legal services authority में सबसे टॉप पे होता है पेट्रन इन चीफ, जो कि होते हैं चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, जो कि इस समय है डी वाई चंद्रचूड़ साहब, ठीक है। सबसे ऊपर जो होते हैं पेट्रन इन चीफ, वो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होते हैं। फिर जो सीनियर जजेस होते हैं वो पेट्रन्स होते हैं, ठीक है, वो पेट्रन्स होते हैं, ठीक है। Patrons in chief chief justice of India, और जो सीनियर जजेस होते हैं सुप्रीम कोर्ट के और chief justice of high court, वो पेट्रन्स होते हैं, ठीक है। और एग्जीक्यूटिव चेयरपर्सन होते हैं। एग्जीक्यूटिव चेयरपर्सन कौन होते हैं? तो एग्जीक्यूटिव चेयरपर्सन हम लोग ने देखा जस्टिस संजीव खन्ना, ठीक है। जस्टिस संजीव खन्ना किसको सक्सीड किए हैं? तो एस के कौल को ये सक्सीड किए हैं, ठीक है साथियों। आशा करते हैं आपको चीज़ें समझ में आ गई होंगी। ये हम लोग ने स्टैटिक पार्ट देख लिया, ये हम लोग ने करंट पार्ट देख लिया। अब हम लोग गुड टू गो हैं अपने एग्जाम के लिए, अगर ये एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन आता है तो, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों आपके सामने, Who has been honoured with M S Swaminathan award for their contributions in agriculture, ठीक है। तो एम एस स्वामीनाथन अवार्ड किसको मिला है आपको ये बताना है, ठीक है। एम एस स्वामीनाथन अवार्ड किसको दिया गया है आपको ये बताना है। आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है professor B R Kamboj, second option है doctor E A Siddique, third option है एस अयप्पन और लास्ट ऑप्शन है आर एस परोडा, ठीक है। इन चारों में से किसको स्वामीनाथन अवार्ड मिला है आपको ये बताना है। एम एस स्वामीनाथन अवार्ड मिला है आपको ये बताना है। तो साथियों इसका सही आंसर है option A B R Kamboj, ठीक है। बी आर कंबोज को जो है स्वामीनाथन अवार्ड से नवाजा गया है। ये कहाँ के वाइस चांसलर हैं? तो ये चौधरी चरण सिंह हरियाणा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर हैं, ठीक है। चौधरी चरण सिंह हरियाणा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर बी आर कंबोज को एम एस स्वामीनाथन अवार्ड दिया गया है, ठीक है। तो याद रखेंगे स्वामी किसको मिलते हैं? जिसके पास कम बोझ होता है, ठीक है, कम बोझ, ठीक है, कम बोझ जिसके पास होता है उसी को स्वामी मिलते हैं, ठीक है। स्वामी मतलब स्वामी मतलब आप कुछ भी समझ सकते हैं, ठीक है, वैसे तो यहाँ भगवान होते हैं, ठीक है, ठीक है। तो जिसके पास कम बोझ होता है, जिसके दिल में कम बोझ होता है, उसी को स्वामी मिलते हैं, ठीक है। स्वामी से याद रखेंगे स्वामीनाथन और कम बोझ से याद रखेंगे प्रोफेसर बी आर कंबोज, ठीक है। और ये भी याद रखिएगा ये कहाँ के वाइस चांसलर है, तो चौधरी चरण सिंह हरियाणा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के ये वाइस चांसलर हैं, ठीक है। कौन? कंबोज, ठीक है। स्वामी किसको मिलेंगे साथियों? जिसके पास कम बोझ होगा, ठीक है। ट्रिक समझ में आई आपको? स्वामी किसको मिलेंगे? स्वामी से क्या है? स्वामीनाथन अवार्ड, ठीक है। स्वामी से याद रखेंगे स्वामीनाथन अवार्ड और कम बोझ से याद रखेंगे कम बोझ, ठीक है, कम बोझ, बोझ मतलब बर्डन, ठीक है, कम मतलब लेस, आपको पता है लेस बर्डन होगा, जिस, जिसके दिल में लेस बर्डन होगा, जिसके, जिसका दिल साफ रहेगा उसी को स्वामी मिलेंगे। तो स्वामी किसको मिलेंगे? स्वामी से स्वामीनाथन अवार्ड और कम बोझ, ठीक है, कम बोझ से बी आर कंबोज, ठीक है, बी आर कंबोज। ये कहाँ, ये कहाँ अपॉइंटेड है इस समय? तो ये वाइस चांसलर है चौधरी चरण सिंह हरियाणा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के, ठीक है। आशा करते हैं आपको यहाँ पे ट्रिक समझ में आ गई होगी। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों आपके सामने, Which state government is making efforts to merge its health insurance scheme Chiranjeevi with Central Ayushman Bharat program, ठीक है। तो किस स्टेट गवर्नमेंट ने एफर्ट किए हैं कि उनकी खुद की चिरंजीवी इंश्योरेंस स्कीम जो है सेंट्रल आयुष्मान भारत प्रोग्राम के साथ मर्ज कर दी जाए, ठीक है। किस स्टेट की चिरंजीवी स्कीम को आयुष्मान भारत प्रोग्राम के साथ मर्ज करने की बात चल रही है, आपको बताना है। तो ये चिरंजीवी स्कीम है, ये किस स्टेट गवर्नमेंट की है, आपको ये बताना है, जिसको कि मर्ज करने की बात चल रही है सेंट्रल गवर्नमेंट की आयुष्मान भारत प्रोग्राम से, ठीक है। आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है महाराष्ट्र, सेकेंड ऑप्शन है राजस्थान, थर्ड ऑप्शन है केरला और लास्ट ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, ठीक है। तो इन चारों में से चिरंजीवी स्कीम किसकी है जिसको ये बोला जा रहा है कि मर्ज कर दिया जाएगा आयुष्मान भारत प्रोग्राम के साथ? तो साथियों इसका सही आंसर है ऑप्शन बी राजस्थान, ठीक है। राजस्थान की स्कीम है चिरंजीवी हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम है, जिसको ये बात चल रही है कि इसको मर्ज कर दिया जाए आयुष्मान भारत प्रोग्राम के साथ, ठीक है। आयुष्मान भारत प्रोग्राम के साथ किसको मर्ज करने की बात चल रही है? तो चिरंजीवी हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम को मर्ज करने की बात चल रही है। चिरंजीवी कहाँ की स्कीम है? तो राजस्थान की है, ठीक है। तो याद रखिएगा राजस्थान जो राजा है वो चिरंजीवी है, ठीक है, राजा चिरंजीवी, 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 ठीक है साथियों। आशा करते हैं आपको ये ट्रिक समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों आपके सामने, What is the approximate cost of Kochi Lakshadweep Island submarine optical fibre cable project, ठीक है। तो अभी हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी साहब जो है लक्षद्वीप पहुंचे हुए हैं, वहां पे उन्होंने submarine optical fibre cable project का इनॉग्रेशन किया था, ठीक है। तो आपको ये बताना है कि जो Kochi Lakshadweep island submarine optical fibre cable project है उसकी लागत क्या है, उसकी अप्रॉक्सीमेट कॉस्ट क्या है, आपको ये बताना है। आपके ऑप्शन हैं, पहला ऑप्शन है वन थाउजेंड करोड़, सेकेंड ऑप्शन है one thousand seventy two crore, third option है one thousand one hundred fifty six crore और लास्ट ऑप्शन है टू थाउजेंड करोड़, ठीक है। तो अभी हाल ही में Kochi Lakshadweep island submarine optical fibre cable project को इनॉग्रेट किया है प्रधानमंत्री मोदी साहब ने, इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। तो याद रखिएगा कि submarine optical fibre cable project की जो लागत है वो है option B one thousand seven hundred seventy two crore, sorry one thousand seventy two crore, ठीक है। तो यहाँ पे अभी सिग्निफिकेंट डेवलपमेंट ये हुआ था कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी साहब ने इनॉग्रेट किया है ग्यारह सौ छप्पन करोड़ का प्रोजेक्ट लक्षद्वीप में, ठीक है। ग्यारह सौ छप्पन करोड़ का जो है प्रोजेक्ट अनवील किया गया है, इनॉग्रेट किया गया है लक्षद्वीप में, जिसमें से Kochi Lakshadweep island submarine optical fibre सबसे ज़्यादा लागत वाला प्रोजेक्ट है, जिसकी लागत है वन थाउजेंड सेवेंटी टू करोड़, ठीक है। जो क्या करेगा, ये सौ G B P S internet speed पे कनेक्टिविटी प्रोवाइड करेगा, ठीक है। तो याद रखिएगा Kochi Lakshadweep island submarine optical fibre cable की जो कॉस्ट है वो one thousand seventy seventy two crore है और टोटल जो कॉस्ट, टोटल जो प्रोजेक्ट्स अनवील किए गए हैं प्रधानमंत्री मोदी साहब द्वारा वो इलेवन हंड्रेड फिफ्टी सिक्स करोड़ के हैं। कहाँ पे? लक्षद्वीप में, ठीक है। कहाँ पे? लक्षद्वीप में, याद रखिएगा। Lakshadweep, Kochi Lakshadweep island submarine optical fibre cable project का जो लागत है वो वन थाउजेंड सेवेंटी टू करोड़ है, ठीक है। अब हम लोग कुछ बातें लक्षद्वीप के बारे में देख लेते हैं, क्योंकि तभी हमारी जो प्रिपरेशन है वो कॉम्प्रिहेंसिव होगी। यहाँ पे कुछ बातें लक्षद्वीप के बारे में देख लेते हैं, ठीक है। तो लक्षद्वीप आप देख लीजिए आइलैंड है इंडिया का, ठीक है। लक्षद्वीप जो है आइलैंड है इंडिया का, यहाँ की कैपिटल है कावेरटी, ठीक है। कावेरती यहाँ की कैपिटल है, ठीक है, लक्षद्वीप की, ठीक है। सबसे छोटी यूनियन टेरिटरी है ये, ठीक है। बत्तीस स्क्वायर किलोमीटर की है, ठीक है। अरेबियन सी में <clears throat> है, ठीक है। अरेबियन सी में देखिए ये पूरा अरेबियन सी है, आप देख रहे हैं ये पूरा अरेबियन सी है, ठीक है, अरेबियन सी है। लक्षद्वीप की कैपिटल है कावेरती, ठीक है। यहाँ पे आपको हो सकता है बहुत छोटा छोटा दिख रहा हो, पर आप जाके अपने में अपने से मैप रेफर करिएगा तो यहाँ पे देखिए कौन कौन से अगाती आइलैंड है, पिट आइलैंड है, ठीक है, कदमट आइलैंड है, ठीक है, कावेरती है, ये सब यहाँ पे आइलैंड हैं छोटे छोटे, ठीक है। यहाँ की कैपिटल हम लोग ने देख लिया, कावेरती है, ठीक है। छत्तीस आइलैंड है यहाँ पे, ठीक है, छत्तीस आइलैंड है। लैंग्वेज कौन सी बोली जाती है यहाँ पे? मलयालम और जेसेरी, ठीक है, जेसेरी और मलयालम यहाँ की लैंग्वेज है, ठीक है। यहाँ पे ट्राइब्स कौन कौन सी हैं? तो कोया और मालमीस ट्राइब्स, ठीक है, कोया और मालमीस ट्राइब, याद रखिएगा, कोरिया और मालमीस ट्राइब यहाँ पे पाई जाती हैं, ठीक है। एयरपोर्ट कौन कौन से हैं? तो एयरपोर्ट है अगाटी एयरपोर्ट, बंगराम एयरपोर्ट और कावेरती एयरपोर्ट, ठीक है। तीन एयरपोर्ट है, अगाती एयरपोर्ट, बांगराम एयरपोर्ट और कावेरती एयरपोर्ट, ठीक है, याद रखिएगा एयरपोर्ट की लोकेशंस पूछ लेते हैं। लार्जेस्ट आइलैंड यहाँ पे कौन सा है? तो एंड्रॉट आइलैंड, ठीक है, एंड्रॉट आइलैंड जो है यहाँ पे लार्जेस्ट है, ठीक है। कहाँ का ये आइलैंड है? तो ये लक्षद्वीप का आइलैंड है एंड्रॉट, जो कि सबसे बड़ा है यहाँ पे लक्षद्वीप का, ठीक है। इसकी ज्योग्राफिकल फीचर क्या है? तो ये कोरल अटॉल्स हैं, ठीक है। कोरल अटॉल्स को मिलके ये पूरे कोरल अटॉल्स के ये आइलैंड है, ठीक है, कोरल अटॉल्स के ये आइलैंड है, ठीक है। कोरल रीफ्स है यहाँ पे, ठीक है, वाटर बॉडीज है यहाँ पे। और डिवाइडिंग लाइन कौन सी है? देखिए यहाँ पे ये नाइन डिग्री चैनल आपको दिख रहा होगा, ठीक है, नाइन डिग्री चैनल ये सेपरेट करता है किसको? लक्षद्वीप को। ये देखिए पूरा लक्षद्वीप है मिनिकॉय आइलैंड से, ठीक है। यहाँ पे देखिए ये मिनिकॉय है, ठीक है, ये मिनिकॉय आइलैंड है, ठीक है। नाइन डिग्री चैनल के ऊपर लक्षद्वीप और नाइन डिग्री चैनल के नीचे साउथ में कौन है? मालदीव्स, ठीक है, मालदीव्स, ठीक है, ये मालदीव्स है, ठीक है। मिनिकॉय आइलैंड जो है वो मालदीव्स के अंदर आता है, ठीक है।
तो याद रखिएगा कि नाइन डिग्री चैनल जो है वो सेपरेट करता है लक्षद्वीप को मालदीव से, ठीक है, स्पेसिफिकली मिनिकॉय आइलैंड से, ठीक है, जो कि मालदीव्स का पार्ट है, ठीक है। हाईएस्ट पॉइंट लक्षद्वीप में कौन सा है? तो थर्टीन मीटर का है कदमत, ठीक है। यहाँ पे कहीं कदमत है, आप अपने मैप में जाके देखेंगे तो आपको बड़ा बड़ा दिखाई देगा, ठीक है। यहाँ पे क्योंकि ये वाला मैप इंक्लूड करना था इसलिए चीज़, चीज़ें जो आइलैंड्स हैं यहाँ पे छोटे छोटे दिख रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ कहीं कदमत है, ठीक है, कदमत आइलैंड, ठीक है। तो याद रखिएगा ये नाइन डिग्री चैनल तो ज़रूरी याद रखिएगा क्योंकि ये सेपरेट करता है किसको? लक्षद्वीप को मालदीव से, ठीक है, लक्षद्वीप को मालदीव से, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग का स्टैटिक पार्ट हो गया लक्षद्वीप के बारे में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, Who unveiled the book titled Ram Mandir Rashtra Mandir एक साझी विरासत, ठीक है। तो आपको बताना है राम मंदिर राष्ट्र मंदिर एक साझी विरासत किसकी, आ, किसने बुक ये लॉन्च की है, अनवील की है, आपको ये बताना है। इसका उद्घाटन इस बुक का राम मंदिर राष्ट्र मंदिर किसने किया है, आपको ये बताना है। आपके ऑप्शन हैं, पहला ऑप्शन है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी साहब ने, सेकेंड ऑप्शन है गवर्नर ऑफ केरला ने, थर्ड ऑप्शन है चीफ मिनिस्टर ऑफ मध्य प्रदेश ने, और लास्ट ऑप्शन है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने, ठीक है। तो राम मंदिर राष्ट्र मंदिर एक साझी विरासत किस आ, को का उद्घाटन किसने किया है, आपको ये बताना था। और इसका सही आंसर है option B governor of Kerala. तो आरिफ मोहम्मद खान साहब ने एक बुक अनवील की है जिसका नाम है राम मंदिर राष्ट्र मंदिर एक सजी विरासत, ठीक है। याद रखिएगा राम मंदिर राष्ट्र मंदिर एक सजी विरासत, ठीक है। किसको, किसने किया है? तो आरिफ मोहम्मद साहब ने ये जो है अनवील किया है, ये गवर्नर ऑफ केरला है, ठीक है, गवर्नर ऑफ केरला है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अपना नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, which country is Queen Margrethe two monarch of, ठीक है। तो क्वीन मार्गरेट टू जो है ये किस कंट्री के मोनार्क हैं, आपको ये बताना है, ठीक है। क्वीन मार्गरेट टू जो मोनार्क हैं, जो रानी है, वो किस कंट्री की है, आपको ये बताना है। आपके ऑप्शन हैं, पहला ऑप्शन है नॉर्वे की, सेकेंड ऑप्शन है डेनमार्क की, थर्ड ऑप्शन है स्वीडन की, और लास्ट ऑप्शन है नीदरलैंड्स की, ठीक है। तो क्वीन मार्गरेट जो है किस कंट्री की मोनार्क है, आपको ये बताना था, और इसका सही आंसर है ऑप्शन बी डेनमार्क, ठीक है। तो ये डेनमार्क की क्वीन है मार्गरेट, जो कि स्टेप डाउन करेंगी after 52 years on throne, ठीक है। बावन साल राज करने के बाद, मतलब राजगद्दी पर बैठने के बाद डेनमार्क की जो क्वीन है क्वीन मार्गरेट टू, वो स्टेप डाउन करेंगी, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा, ठीक है। तो इसको कैसे याद रखेंगे? हर मार्ग में मार्क होता है, ठीक है। हर मार्ग में, हर रास्ते में मार्क होता है ना कि कहाँ जाना है आपको, ठीक है, कहाँ जाना है। हर रास्ते में, हर मार्ग में क्या होता है, मार्ग होता है, ठीक है। हर रास्ते में क्या होता है, मार्ग होता है, ठीक है, मार्ग होता है, ठीक है। हर रास्ते में मार्ग होता है, हर रास्ते में, हर मार्ग में मार्ग होता है। मार्ग से याद रखेंगे मार्गरेट, ठीक है, मार्ग से याद रखेंगे मार्गरेट। देखिए ट्रिक बता रहे हैं, ध्यान दीजिएगा। मार्ग से याद रखेंगे मार्गरेट, ठीक है, मार्ग से याद रखेंगे मार्गरेट, और मार्ग से याद रखेंगे डेनमार्क, ठीक है, मार्ग से याद रखेंगे डेनमार्क, ठीक है। तो ये कहाँ की क्वीन है? तो ये डेनमार्क की क्वीन है, जो कि अपनी थ्रोन को एब्डिकेट कर देंगी, अपनी थ्रोन को गिव अप कर देंगी कि अब हम रानी नहीं बनेंगे। कब से? चौदह जनवरी 2024 से, ठीक है। और कितने साल राज किया है? तो बावन साल इन्होंने राजगद्दी पे मतलब राज किया। राज क्या किया है? मतलब एक आ, रबर स्टैम्प टाइप की थी, पर फिर भी क्वीन तो थी, ठीक है। तो क्वीन मार्गरेट ने यहाँ पे स्टेप डाउन किया है। कहाँ की क्वीन है? डेनमार्क की क्वीन है। कितने साल राज किया? तो बावन साल राज किया, ठीक है। कब इनका रूल एंड होगा? तो फिफ्टीन जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी फोर को ये स्टेप डाउन करेंगी, ठीक है। हर मार्ग में, हर मार्ग में मार्क है, ठीक है। हर मार्ग में, मार्ग से क्या है? मार्गरेट, और मार्ग से क्या है? डेनमार्क, ठीक है। हर मार्ग में मार्क है, ठीक है। हर मार्ग में क्या है? मार्क है, ठीक है साथियों। आशा करते हैं आपको ये ट्रिक समझ में आ गई होगी। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर। यहाँ पे देखिए डेनमार्क के बारे में कुछ बातें हैं, देख लेते हैं। सबसे पहले इसकी ज्योग्राफिकल लोकेशन देख लेते हैं। ये देखिए पूरा डेनमार्क है, ठीक है, पूरा डेनमार्क है, ठीक है। यहाँ पे देखिए ये जर्मनी है, इनसे बॉर्डर शेयर कर रहा है, ठीक है। यहाँ पे जर्मनी ये बॉर्डर शेयर कर रहा है ना, ठीक है, दिख रहा है ना आपको, ये जर्मनी है पूरा, यहाँ से जर्मनी है, ठीक है, ये जर्मनी है, यहाँ से बॉर्डर शेयर कर रहा है, ठीक है। यहाँ पे इनका बॉर्डर तो नहीं शेयर कर रहा है, पर ये इधर इनके स्वीडन है, ठीक है, स्वीडन इनके नॉर्थ ईस्ट में है और नॉर्थ वेस्ट में यहाँ पे नॉर्वे है, ठीक है, यहाँ पे कहीं नॉर्वे है, ठीक है। तो याद रखिएगा डेनमार्क की ये लोकेशन है, ठीक है, डेनमार्क की ये लोकेशन है, ठीक है। डेनमार्क का जो कैपिटल है वो जानते हैं आप, कोपनहेगन, ठीक है, कोपनहेगन, ठीक है। कोपनहेगन जो है यहाँ पे डेनमार्क का कैपिटल है। डेनमार्क की कैपिटल क्या है? कोपनहेगन है, ठीक है। ऑफिशियल लैंग्वेज क्या है? डैनिश है, ठीक है। करेंसी क्या है? क्रोन है, याद रखिएगा क्रोन, ठीक है। क्रोन पूछा जाता है कई बार की करेंसी में कि डेनमार्क की करेंसी क्या है, ठीक है, तो याद रखिएगा क्रोन है, ठीक है। गवर्नमेंट यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की है, ठीक है, और पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी है, ठीक है। तो ये अभी मोनार्क के बारे में हम लोग ने देखा कि मार्गरेट टू जो है यहाँ की मोनार्क है, जो अब स्टेप डाउन करेंगी बावन साल रूल करने के बाद, ठीक है। After fifty two years of reign she will abdicate her throne, ठीक है, तो एब्डिकेट कर देंगे, ठीक है। प्राइम मिनिस्टर है यहाँ के मैट फ्रेडरिक्सन, ठीक है। हाईएस्ट पॉइंट नहीं देखना है आपको, लॉन्गेस्ट रिवर देख सकते हैं गुडेना रिवर, ठीक है। आइलैंड्स देख लीजिए, जीलैंड है यहाँ पे, ये जीलैंड है, ठीक है, न्यूजीलैंड नहीं है, ये जीलैंड है, ठीक है। जीलैंड जो है लार्जेस्ट आइलैंड है यहाँ पे, और फन और जूटलैंड भी है, ठीक है, फन और जूटलैंड भी है, लेकिन आपको ये याद रखना है कि जो जीलैंड है ये जो है, ये सॉरी जूटलैंड यहाँ पे लार्जेस्ट है, ठीक है। जूटलैंड जो है लार्जेस्ट आइलैंड है, फिर यहाँ पे जीलैंड है, ठीक है। जीलैंड वाले आइलैंड में कोपनहेगन स्थित है, ठीक है। कोपनहेगन कहाँ पे? जीलैंड वाले आइलैंड में है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग ने देख लिया कि ये जर्मनी से बॉर्डर शेयर करता है, ठीक है, जर्मनी से यहाँ पे बॉर्डर शेयर करता है, ठीक है साथियों। चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, which country is Peter Fiala the prime minister of, ठीक है। पीटर फियाला, पीटर फियाला जो भी है, पीटर फियाला ये कहाँ, किस देश के प्राइम मिनिस्टर हैं, आपको ये बताना है। आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है बेल्जियम, सेकंड ऑप्शन है जर्मनी, थर्ड ऑप्शन है चेक रिपब्लिक और लास्ट ऑप्शन है स्लोवाकिया, ठीक है। मैं आपको बताना है पीटर फियाला जो है कहाँ के प्राइम मिनिस्टर है। तो साथियों इसका सही आंसर है ऑप्शन सी चेक रिपब्लिक के, ठीक है। ये अभी पार्टिसिपेट करेंगे tenth edition vibrant Gujarat global investor summit में, ठीक है। टेंथ एडिशन किसके टेंथ एडिशन में? तो vibrant Gujarat global investor summit में ये पार्टिसिपेट करेंगे, ठीक है। चेक रिपब्लिक के प्राइम मिनिस्टर पीटर फियाला, ठीक है, पीटर फियाला, ठीक है। यहाँ कुछ बातें हैं चेक रिपब्लिक के बारे में देख लेते हैं। तो कैपिटल जो है चेक रिपब्लिक की वो है प्राग, याद रखिएगा प्राग है। ऑफिशियल लैंग्वेज चेक है, ठीक है। करेंसी क्या है? कोरोना है, ठीक है, कोरोना, वो कोरोना नहीं, ठीक है, जो अभी हम लोग को सबको हो गया था, ठीक है, कोरोना, ठीक है, कोरोना है चेक रिपब्लिक की करेंसी, ठीक है। गवर्नमेंट यहाँ पे पार्लियामेंट्री रिपब्लिक है। और ये ज्योग्राफी इनकी क्या है, ये लैंडलॉक्ड है, किससे बॉर्डर करते हैं, बॉर्डर शेयर करते हैं, तो Germany, Australia, Austria sorry, Slovakia और पोलैंड से, ठीक है। जाके इसका मैप आप चेकआउट करिएगा, ठीक है। ध्यान दीजिएगा टेंथ एडिशन जो है गुजरात ग्लोबल इन्वेस्टर समिट में पीटर फियाला साहब पार्टिसिपेट करेंगे। और ये कहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं, तो ये चेक रिपब्लिक के प्राइम मिनिस्टर हैं, ठीक है, चेक रिपब्लिक के प्राइम मिनिस्टर हैं, ठीक है, चेक रिपब्लिक के प्राइम मिनिस्टर हैं, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर। आपको बताना है यूरोपियन यूरोपियन यूनियन की वो कौन सी पहली कंट्री है जो कि डिजिटल शेंजन वीजाज इंट्रोड्यूस करेगी for 2024 Olympic and para Olympic games, ठीक है। तो कौन सी यूरोपियन यूनियन की कंट्री जो है डिजिटल शेंजन वीजाज इंट्रोड्यूस करेगी 2024 ओलंपिक और पैरा ओलंपिक गेम्स के लिए, ठीक है। आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है जर्मनी, सेकेंड ऑप्शन है फ्रांस, थर्ड ऑप्शन है इटली और लास्ट ऑप्शन है स्पेन, ठीक है। तो अगर आपको पता होगा कि 2024 का ओलंपिक और पैरालंपिक गेम्स कहाँ होंगे तो आप बहुत आसानी से बता लेंगे कि इसका सही आंसर है फ्रांस, ठीक है। तो फ्रांस ऐसी पहली कंट्री बनी है, पहली ऐसी यूरोपियन यूनियन की मेंबर बनी है जो कि पूरी तरीके से डिजिटल शेंजन वीज़ास लॉन्च करेगी 2024 ओलंपिक और पैरालंपिक गेम्स के लिए, ठीक है। इसके लिए क्या किया जाएगा, ओलंपिक कंसुलेट को भी लॉन्च किया जाएगा, ठीक है। ओलंपिक कंसुलेट को लॉन्च किया जाएगा जो कि पूरा फ्रांस वीज़ा पोर्टल को ऑपरेट करेगा, जिसकी वजह से डिजिटल शेंजन वीज़ाज को प्रोवाइड किया जाएगा, ठीक है। तो डिजिटल डिजिटल शेंजन वीज़ाज कौन प्रोवाइड करेगा, तो फ्रांस प्रोवाइड करेगा। ध्यान दीजिएगा कौन प्रोवाइड करेगा, फ्रांस प्रोवाइड करेगा, ठीक है, फ्रांस प्रोवाइड करेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे 2024 में ओलंपिक और पैरा ओलंपिक गेम्स को जो होस्ट करेगा वो फ्रांस होस्ट करेगा, ठीक है, फ्रांस होस्ट करेगा। ध्यान दीजिएगा कौन होस्ट करेगा, तो फ्रांस होस्ट करेगा, इसलिए पूरी डिजिटल शेंजन वीजा जो इंट्रोड्यूस करेगा वो ही फ्रांस भी करेगा, ठीक है। ध्यान दीजिएगा फ्रांस करेगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं और ओलंपिक के बारे में कुछ बातें देख लेते हैं। यहाँ ओलंपिक के बारे में कुछ बातें हैं, देखिए ये कब इवेंट का क्या नाम है, ओलंपिक गेम्स नाम है, ठीक है। कब आया था ये, तो 1776 बीसी में आया था, ठीक है। आपको ये डेट नहीं याद रखनी है, आपको ये याद रखना है कि मॉडर्न ओलंपिक्स जो है 1896 में आया था, ठीक है। मॉडर्न ओलंपिक्स जो है 1896 में आया था और पहला ओलंपिक्स कहाँ खेला गया था, तो एथेंस में होस्ट किया गया था, ठीक है, एथेंस, ठीक है, ग्रीस की कैपिटल एथेंस में होस्ट किया गया था, ठीक है, ग्रीस की कैपिटल एथेंस में ये होस्ट किया गया था पहला मॉडर्न ओलंपिक्स 1896 में, ठीक है। होस्ट सिटीज़ अपने आप में रोटेट करती रहती हैं, ठीक है। ऑर्गेनाइजिंग बॉडी कौन सी है, इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी कौन है, ठीक है। ओलंपिक का मोटो क्या है, सिटियस एल्टियस फोर्टियस, ठीक है, सिटियस एल्टियस फोर्टियस याद रखिएगा, सिटियस एल्टियस फोर्टियर फोर्टियस, ठीक है, फास्टर हायर स्ट्रॉन्गर, ठीक है। यहाँ फ्लैग में इनके क्या है, इनके फ्लैग में ऐसे पांच रिंग होती है ना, आप देखे होंगे इनके फ्लैग में ऐसे पांच रिंग होती है, तो ये रिप्रेजेंट करती हैं फाइव कॉन्टिनेंट्स को, ठीक है, फाइव कॉन्टिनेंट्स को रिप्रेजेंट करती हैं ओलंपिक रिंग्स, ठीक है। कौन कौन से कलर की होती हैं, ब्लू, येलो, ब्लैक, ग्रीन और रेड, ठीक है, blue yellow black green red, ठीक है। कलर्स भी याद रखिएगा, कई बार कंफ्यूज कंफ्यूजन में आपसे कलर्स पूछ सकते हैं और आप प्रोबेबल चांसेस हैं कि गलत करके आएंगे, ठीक है। तो याद रखिएगा blue yellow black green red, ठीक है। और फाइव रिंग्स जो होती है वो किसको रिप्रेजेंट करती हैं, तो वो फाइव कॉन्टिनेंट्स को रिप्रेजेंट करती हैं, ठीक है। यहाँ पे हमने स्टैटिक पार्ट देख लिया पूरा ओलंपिक्स का। अब यहाँ पे देख लेते हैं कौन कौन होस्ट रहे हैं, ठीक है। तो, तो पहले हम लोग समर देखेंगे, फिर हम लोग विंटर देखेंगे, ठीक है। तो समर ओलंपिक्स 2016 में कहाँ हुआ था, रियो डी जेनेरियो ब्राज़ील में हुआ था। फिर 2020 में सब समर ओलंपिक्स कहाँ हुआ था, जापान में हुआ था, टोक्यो जापान में हुआ था। अब कहाँ हो रहा है 2024, तो अब हो रहा है पेरिस फ्रांस में, ठीक है। ये हम लोग ने समर ओलंपिक्स की बात कर ली। आप बताइएगा 2028 का समर ओलंपिक्स कहाँ खेला जाएगा, ठीक है, 2028 और twenty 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 thirty two का, ठीक है। 2032 शायद ऑस्ट्रेलिया में खेला जाएगा, ठीक है। 2028 का भी डिसाइड नहीं किया गया है, ठीक है। 2028 का ऑस्ट्रेलिया में खेला जाएगा, ध्यान दीजिएगा 2028 का ऑस्ट्रेलिया में खेला जाएगा, ठीक है। विंटर ओलंपिक्स देख लेते हैं, तो विंटर ओलंपिक्स विंटर ओलंपिक्स 2018 का प्योंगचांग साउथ कोरिया में होस्ट किया गया था। 2022 का बीजिंग चाइना में होस्ट किया गया था, ठीक है, आपको याद होगा बीजिंग चाइना में होस्ट किया गया था, ठीक है। और 2026 विंटर ओलंपिक्स जो होंगे वो इटली में होस्ट किए जाएंगे, ठीक है, इटली में होस्ट किए जाएंगे, ठीक है। तो ये पूरी टाइमलाइन याद रखिएगा कि कब कौन कहाँ कहाँ पे कौन कौन होस्ट किया है, स्टार्टिंग फ्रॉम 2016, ठीक है। एटलीस्ट आपको इमीडिएट तो याद ही रखना है कि 2022 में विंटर ओलंपिक्स कहाँ हुए थे, बीजिंग चाइना में हुए थे, और 2020 में समर ओलंपिक्स हुए थे कहाँ पे, जापान में हुए थे, ठीक है। ये तो डेफिनेटली ही याद रखना है। और ये भी याद रखना है कि 2024 में जो समर ओलंपिक्स हैं वो पेरिस फ्रांस में होंगे, जो इस साल हो रहे हैं, इसीलिए जो है डिजिटल शेंजन वीज़ाज प्रोवाइड किए जा रहे हैं, ठीक है। और 2026 में कहाँ खेला जाएगा, तो 2026 में इटली में खेला जाएगा, जो कि विंटर ओलंपिक्स होंगे, ठीक है, विंटर ओलंपिक्स होंगे, ठीक है साथियों। आशा करते हैं यहाँ पे चीज़ें समझ में आ गई होंगी, पूरी स्टैटिक इन्फॉर्मेशन आपको समझ में आ गई होगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों आपके सामने, where is Kalpakkam nuclear plant located. ठीक है, कलपक्कम न्यूक्लियर प्लांट कहाँ पे लोकेटेड है आपको बताना है। आपके ऑप्शन हैं, पहला ऑप्शन है कर्नाटका, सेकंड ऑप्शन है महाराष्ट्र, थर्ड ऑप्शन है तमिलनाडु और लास्ट ऑप्शन है गुजरात। ठीक है, कलपक्कम न्यूक्लियर पावर प्लांट कहाँ पे लोकेटेड है आपको ये बताना है और इसका सही आंसर है ऑप्शन सी तमिलनाडु। ठीक है, तमिलनाडु में Kalpakkam nuclear power plant located है। ठीक है, तो अभी क्या हुआ है, अभी उस न्यूक्लियर प्लांट में जो है प्रधानमंत्री साहब ने 400 करोड़ का फास्ट रिएक्टर प्लांट इनॉग्रेट किया है। ठीक है, तो प्रधानमंत्री मोदी साहब ने demonstration fast reactor fuel reprocessing plant को इनॉग्रेट किया है जो कि कलपक्कम में है। ठीक है, कलपक्कम में है। ठीक है, तो इसको कैसे याद रखेंगे, ये कहाँ है, तो याद रखेंगे कल पक्का मिल। ठीक है, कल पक्का मिल, अपने दोस्तों से बोलते हैं ना कल पक्का मिलेंगे। ठीक है, कल पक्का मिल, ठीक है, कल पक्का, ठीक है, कल पक्का मिल, ठीक है, कल पक्का क्या कर मिल, मिल से याद रखेंगे तमिल। ठीक है, मिल से क्या याद रखेंगे तमिल, और कल पक्का से क्या याद रखेंगे कल पक्कम। ठीक है, ट्रिक समझ में आई आपको, कल पक्का मिलेंगे। ठीक है, कल पक्का मिलेंगे। ठीक है, कल ये और पक्का ये। ठीक है, और मिल याद रखेंगे तमिल। ठीक है, मिल से याद रखेंगे तमिल। ठीक है, कल पक्का मिल। ठीक है, तो कलपक्कम न्यूक्लियर पावर प्लांट कहाँ है, मिल में है, मिल मतलब तमिलनाडु में है। ठीक है, आशा करते हैं आपको ये Current Affairs मतलब ये ट्रिक समझ में आ गई होगी। अब हम लोग कुछ चीज़ें <clears throat> लोकेशन देख लेते हैं न्यूक्लियर पावर प्लांट की। तो यहाँ पे देखिए पूरी लिस्ट है आपके लिए। तारापुर एटॉमिक पावर स्टेशन जो है वो महाराष्ट्र में है। ठीक है, तारापुर याद रखिएगा, तारापुर कहाँ है, महाराष्ट्र में है। राजस्थान में कौन सा है, तो रावत भाटा। ठीक है, रावत भाटा एटॉमिक पावर स्टेशन जो है वो राजस्थान में है। ठीक है, रावत भाटा राजस्थान में है। कायगा कहाँ पे है, कायगा कर्नाटका में है, कायगा एटॉमिक पावर स्टेशन। ठीक है, ये कर्नाटका में है। काकरापारा कहाँ है, तो काकरापारा एटॉमिक पावर स्टेशन गुजरात में है। ठीक है, काकरापारा पारा कहाँ है, तो गुजरात में है ये। ठीक है, नरोरा एटॉमिक पावर स्टेशन कहाँ है, तो नरोरा एटॉमिक पावर स्टेशन है उत्तर प्रदेश बुलंदशहर में। ठीक है, उत्तर प्रदेश के शहर है बुलंदशहर, वहाँ पे नरोरा एटॉमिक पावर स्टेशन स्थित है। ठीक है, और लास्ट में है कुदनकुलम, कुदानकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट, वो कहाँ है, कुदानकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट, तो कुदानकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट है तमिलनाडु में। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग ने क्या देख लिया, सारी जो न्यूक्लियर पावर प्लांट्स है उनकी लोकेशन देख ली। ठीक है, आपको ये नहीं याद रखना है कि किस, किसकी कैपेसिटी कितनी है। ठीक है, सबसे बड़ा तो वैसे कुदानकुलम ही है, 2000 मेगावाट की कैपेसिटी है। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग ने करंट देख लिया, कलपक्कम न्यूक्लियर पावर प्लांट देख लिया, और यहाँ पे हम लोग ने स्टैटिक देख लिया कि कौन कौन से न्यूक्लियर पावर प्लांट कहाँ पे स्थित है। ठीक है साथियों, चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट Current Affairs की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों आपके सामने, Who recently took charge as flag officer commanding in chief of Indian Navy's Western Naval Command. ठीक है, तो वेस्टर्न नेवल कमांड के कमांडर इन चीफ कौन बने हैं आपको ये बताना है। ठीक है, आपके ऑप्शन हैं, पहला ऑप्शन है वाइस एडमिरल दिनेश कुमार त्रिपाठी साहब, सेकंड ऑप्शन है वाइस एडमिरल संजय जसजीत सिंह, थर्ड ऑप्शन है एडमिरल करमबीर सिंह और लास्ट ऑप्शन है रियर एडमिरल अनिल चावला, ठीक है। तो आपको बताना है वेस्टर्न नेवल कमांड के जो flag officer commanding in chief हैं वो कौन है, ठीक है। तो वो बने हैं ऑप्शन बी संजय जसजीत सिंह साहब, ठीक है। संजय जसजीत सिंह साहब जो है सक्सीड करेंगे किसको, दिनेश कुमार त्रिपाठी साहब को, ठीक है। याद रखिएगा दो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, किसको सक्सीड करेंगे, दिनेश कुमार त्रिपाठी को सक्सीड करेंगे और आ, कौन सक्सीड करेगा, तो संजय जसजीत सिंह करेंगे, ठीक है, वेस्टर्न नेवल कमांड के लिए, ठीक है। वेस्टर्न नेवल कमांड में नए flag officer commander in chief कौन बने हैं, तो संजय जगजीत सिंह साहब, ठीक है, संजय जगजीत सिंह साहब। और किसको सक्सीड करेंगे, तो दिनेश कुमार त्रिपाठी साहब को, ठीक है, दिनेश कुमार त्रिपाठी साहब को ये संजय जगजीत सिंह साहब सक्सीड करेंगे किस चीज़ के लिए, वेस्टर्न नेवल कमांड के लिए, ठीक है, इंडियन नेवी के वेस्टर्न नेवल कमांड के लिए, ठीक है साथियों। चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर। अब यहाँ से हम लोग बैंकिंग और फाइनेंस के Current Affairs देखेंगे। तो साथियों जो भी साथी आप लोग बैंकिंग और फाइनेंस, बैंकिंग और इंश्योरेंस एग्जाम की तैयारी नहीं कर रहे हैं, उसकी प्रिपरेशन नहीं कर रहे हैं, तो यहाँ से वीडियो ड्रॉप करके जा सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट की, ठीक है, जिसको रिलीज़ किया था रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है और कुछ बातें यहाँ पे कुछ डिटेल्स हैं जिस जो, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में डेफिनेटली पूछी जा सकती हैं, ठीक है। तो इसका जो टाइम पीरियड था वो था फिस्कल ईयर 2022 से 2023 तक, ठीक है। और इसमें सबसे इंपॉर्टेंट डेटा जो है वो है gross house hold financial saving का, जो कि डिक्लाइन होके आ गई है कितने पे, 10.9% ऑफ जीडीपी पे, ठीक है। सेविंग्स बहुत कम हो गई हैं, तो अब सिर्फ 10% जो है जीडीपी की उतनी ही सेविंग्स बची है, ठीक है। लाइबिलिटीज़ कितनी बढ़ गई हैं, तो लाइबिलिटीज़ बढ़ गई हैं three point eight five, three point eight percent of GDP in fiscal year 22 to 5.8% in fiscal year 23, ठीक है। तो लाइबिलिटीज़ बढ़ के कितनी हो गई है, 3.8% से 5.8% हो गई हैं, और जो सेविंग्स डिक्लाइन हो गई है वो कितने पे आ गई हैं, तो 10.9% पे ये डिक्लाइन होके आ गई है, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। रीज़न क्या है लाइबिलिटी इंक्रीज के, कि मॉर्टगेजेस और जो मतलब उधार बहुत चल रहा है, जो यंगस्टर्स है काफ़ी मॉर्टगेज चीज़ें कर रहे हैं, व्हीकल्स खरीद रहे हैं, ठीक है, फिजिकल एसेट्स काफ़ी ले रहे हैं लोन पे, जिसकी वजह से जो है सेविंग्स घट गई हैं और लाइबिलिटीज़ बढ़ गई हैं, ठीक है। लाइबिलिटीज़ कितनी बढ़ गई हैं, 3.8% से 5.8% जीडीपी पे, और सेविंग्स कितनी रह गई हैं, तो 10.9% ऑफ जीडीपी सिर्फ सेविंग्स रह गई हैं, ठीक है। ये किस में बातें कही गई हैं, तो ये फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट में बातें कही गई हैं। कौन से टाइम पीरियड के लिए, तो फिस्कल ईयर 2022-2023 के लिए ये बातें कही गई हैं, ठीक है। आशा करते हैं आपको यहाँ पे सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों आपके सामने, who will be the new CEO of Adani Ports and Special Economic Zone Limited, ठीक है। तो Adani Ports and Special Economic Zone Limited के नए सीईओ कौन होंगे, आपको ये बताना है। आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है करण अदानी, सेकंड ऑप्शन है गौतम अदानी, थर्ड ऑप्शन है अश्विनी गुप्ता और लास्ट ऑप्शन है नन ऑफ द अबव, ठीक है। तो नए सीईओ जो बने हैं Adani Ports and Special Economic Zone Limited के, वो बने हैं अश्विनी गुप्ता साहब, ठीक है। और सीईओ वो मैनेजिंग डायरेक्टर जो है वो है करण अदानी, ठीक है। मैनेजिंग डायरेक्टर एमडी जो बने हैं अदानी पोर्ट्स के, वो कौन बने हैं? वो करण अदानी बने हैं। और अश्विनी गुप्ता क्या बने हैं? अश्विनी गुप्ता सीईओ बने हैं, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। एमडी कौन बने हैं? तो करण अदानी एमडी बने हैं। और सीईओ कौन बने हैं? अश्विनी गुप्ता सीईओ बने हैं किसके? Adani ports and special economic zone limited के, ठीक है। करण अदानी ने किसको सक्सीड किया है? करण, करण अदानी ने गौतम अदानी को सक्सीड किया है, ठीक है। करण अदानी ने गौतम अदानी को सक्सीड किया है, ठीक है, मैनेजिंग डायरेक्टर के पद के लिए, ठीक है। सीईओ कौन बने हैं? अश्विनी गुप्ता, ठीक है साथियों। चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर। यहाँ पे एक न्यूज़ थी तो हमने सोचा आपके लिए इंक्लूड कर लेते हैं इस इमेज में, ठीक है। तो आईआईटी मद्रास और आर्सेलर मित्तल जो है, जो वर्ल्ड के लार्जेस्ट स्टील प्रोड्यूसर हैं, वो क्या करेंगे? एशिया की पहली हाइपर लूप फैसिलिटी डेवलप करेंगे, ठीक है। कौन कौन करेगा? आईआईटी मद्रास और आर्सेलर मित्तल, ठीक है, आर्सेलर मित्तल, ठीक है, आर्सेलर मित्तल और आईआईटी मद्रास मिलकर एशिया की पहली हाइपर लूप फैसिलिटी को डेवलप करेंगे, ठीक है। तो याद रखिएगा हाइपर लूप फैसिलिटी कौन डेवलप करेगा? तो दोनों एम एम नाम से, ठीक है, एम से मित्तल और एम से आईआईटी मद्रास, ठीक है, एम से मद्रास और एम से मित्तल, ठीक है। ये क्या करेंगे? ये हाइपर लूप फैसिलिटी डेवलप करेंगे, ठीक है। देख लीजिए यहाँ पे ये हाइपर लूप है, ठीक है, ये हाइपर लूप फैसिलिटी का एक प्रोटोटाइप है या ऐसे ही मॉडल समझ सकते हैं, ठीक है। तो ये कौन डेवलप करेगा? तो आईआईटी मद्रास और आर्सेलर मित्तल, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर। यहाँ पे कुछ ऐसे वन लाइनर करंट अफेयर से देख लेते हैं जल्दी से। तो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने एंटी डंपिंग ड्यूटी लगा दी है किस पे? व्हील लोडर्स फ्रॉम चाइना पे, ठीक है। चाइना से जो व्हील लोडर्स आएंगे उन पे एंटी डंपिंग ड्यूटी लग गई है, ठीक है। और पीवीसी जिप्सम टाइल्स पे भी ड्यूटी लग गई है, anti duty anti dumping duty लग गई है। और ये कहाँ से आएंगी? ये चाइना और ओमान से आती थी, वहाँ के लिए एंटी डंपिंग ड्यूटी लग गई है, ठीक है। अब नेक्स्ट है वियतनाम और लद्दाख रीजन जो है आपस में कल्चरल एक्सचेंज और टूरिज्म कोऑपरेशन डेवलप करेंगे, ठीक है। वियतनाम और लद्दाख, ठीक है, वियतनाम और लद्दाख आपस में मिलके कल्चरल एक्सचेंज और टूरिज्म कोऑपरेशन की तरफ काम करेंगे with the theme Ladakh unveiled, ठीक है, with the theme Ladakh unveiled, ठीक है। तो यहाँ पे देख लीजिएगा anti dumping duty wheel loaders के लिए कहाँ के लिए? चाइना पे, ठीक है। और जिप्सम टाइल्स के लिए चाइना और ओमान पे एंटी डंपिंग ड्यूटी, ठीक है, ताकि वो जो सस्ते अपने अपने देश में सस्ता माल बनाते हैं और यहाँ पे लाके डंप कर देते हैं, जिससे डोमेस्टिक जो मैन्युफैक्चरर्स हैं, डोमेस्टिक प्रोड्यूसर्स हैं, उनको नुकसान होता है। तो उनको नुकसान से बचाने के लिए जो ड्यूटी लगाई जाती है वो एंटी डंपिंग ड्यूटी होती है, ठीक है। ठीक है साथियों, चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर देख लेते हैं।